प्रवासी मजदूर और शहरी गरीब, ये चर्चा का विषय पिछले कुछ दिनों में भी रहा। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ, हमारी सरकार ने पिछले वर्षों में भी इनके लिए किया और इस समय में तो विशेष तौर पर हम लोगों ने आपदा राहत के माध्यम से जो fund state disaster response fund के माध्यम से उपलब्ध, उनको हमने राज्यों को करवाया, ये लगभग ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा है, ताकि इन लोगों को इसमें से राहत दी जा सके, आपदा राहत हो सके, उसके लिए इस्तेमाल किया गया। और यही नहीं, हाइजीन का ख्याल रखते हुए तीन मील्स एक दिन में प्रति व्यक्ति के लिए इन शेल्टर होम्स में उपलब्ध करवाई गई, ऐसा प्रावधान वहाँ पर करवाया गया। और जो हमारे स्वयं सहायता समूह हैं, जिसको आप सेल्फ हेल्प ग्रुप्स भी कहते हैं, ऐसे बारह हज़ार स्वयं सहायता समूह ने तीन करोड़ मास्क और एक लाख बीस हज़ार लीटर सैनिटाइजर्स का उत्पादन किया है। ये एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है और इस संकट की घड़ी में हमारे काम और ये बड़ा काम देश के लिए स्वयं सहायता समूह की हमारी बहनों ने किया है। यही नहीं, बहत्तर सौ नए स्वयं सहायता समूह इस समय में बनकर और शुरू हैं पिछले दो महीनों में। और जो revolving fund self help group के लिए पैसा एक पोर्टल के माध्यम से हमने शुरू किया था गुजरात में पायलट प्रोजेक्ट, अब उसको पूरे देश भर के अलग अलग राज्यों में शुरू किया जाएगा ताकि इनको और लाभ मिल सके। आपको याद होगा कुछ दिन पहले जब हमने घोषणा की थी तो सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए भी दस लाख से बढ़ाकर बीस लाख रुपए उसकी लिमिट कर दी थी, तो इससे भी उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग में मदद मिलेगी।